हेलो बच्चों, नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। कैसे सब? I hope आप सब अच्छे से होंगे, मस्ती से पढ़ाई कर रहे होंगे। I am Amarnath Anand Anna sir, B Tech from I I T Delhi and स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे जिसका नाम है ANNA ACADEMY Kota. बच्चों अगर चैनल पर नए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज का वीडियो अगर हम देखें तो हालांकि सबके लिए नहीं है, आ, ये उन बच्चों के लिए खासकर जो अभी भी इस चीज़ में स्ट्रगल कर रहे हैं कि सर मैथ्स में कुछ इस तरह सा हो जाए कि हम कुछ एक रेस्पेक्टेबल स्कोर तक पहुंच जाएं, है ना। चाहते तो अंदर से बहुत है लेकिन आ, कर नहीं पा रहे हैं, है ना। और एक क्लियर गाइडलाइन के अभाव में कहीं ना कहीं हमारी जो प्रिपरेशन है वो स्टक हो गई है। फिजिक्स केमिस्ट्री अच्छी चल रही है जो मोस्ट ऑफ the students की चलती है, क्योंकि अगर हम JEE main की खासकर बात करें तो अभी तक के ट्रेंड यही बतलाते हैं कि फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है करीब करीब बहुत सारे औसत या औसत से ऊपर वाले बच्चों के लिए बहुत आसानी से हो जाते हैं, लेकिन मैथ्स कहीं ना कहीं उनको परेशान करती है, जिसकी वजह से वो ओवरऑल कॉन्फिडेंस नहीं आता। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं उन्हीं बच्चों को, है ना, हर एक बच्चे के लिए नहीं है ये वीडियो, तो आ, उन्हीं बच्चों को ये गाइडेंस देने वाला हूँ यहाँ से कि क्या ऐसी चीजें करनी चाहिए, है ना, नेक्स्ट थ्री मंथ्स में, सो that कि वो एक रेस्पेक्टेबल स्कोर तक पहुंचे। हालांकि ये जो चीज़ मैं बतला रहा हूँ ये मैंने पहले भी बहुत सारे बच्चों को जो मेरे से ऑफलाइन पढ़ते हैं उनको बताया हुआ है। जब लास्ट के टाइम में अगर बच्चे आते हैं और उनमें से बहुत सारे बच्चों जिन्होंने बहुत ही दृढ़ निश्चय से उन प्लान को फॉलो किया है तो they have scored more than seventy also, और बहुत सारे ऐसे बच्चे जिन्होंने उसको फॉलो नहीं किया है ऑफ कोर्स वो लास्ट तक स्ट्रगल करते रह गए। तो it all depends कि ये जो स्ट्रेटजी है इसको आप किस तरीके से हैंडल करते हैं, किस तरीके से फॉलो करते हैं। अगर पूरे दिल से अगर इसको फॉलो करके ले जाते हैं आप, तो मेरा मानना है कि कहीं ना कहीं आप उस स्कोर तक पहुंच जाइएगा जो स्कोर आपने सोचा भी नहीं है। तो अभी हम स्कोर कोई माइंड में नहीं रखते हैं, हम बस ये देखते हैं कि क्या चीज़ें पॉसिबल हो सकती हैं इन आने वाले तीन महीनों में और किस तरीके से हम मैथ्स में अपने कंसिस्टेंट अप्रोच से स्कोर को एनहांस कर सकते हैं बच्चों। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, है ना, और बात करते हैं कि किस तरीके से काम करने वाले हैं। आप डिसाइड कीजिएगा कि तीन महीने में क्या क्या फॉलो हो सकता है, नहीं हो सकता है। हो सकता है कि आपकी मेहनत इस कदर की हो जाए कि आप बहुत कुछ कर जाएं, ठीक है। आ, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तो एक ऑब्वियस सी बात है कि आप जरूर से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। किसी भी एग्जामिनेशन के अगर पहले रूल के बारे में बात करें तो रूल ये है कि आप एग्जामिनेशन को अच्छे से समझिए और साथ ही साथ ये समझने की कोशिश कीजिए कि आपको किस तरह के क्वेश्चंस को क्रैक करना सीखना है। दूसरी बात यह कि क्या सिलेबस है, कहां से सवाल कैसे आते हैं। इस वीडियो में मैंने कोशिश ऐसी करी है कि हम आ, हर एक तरह के टॉपिक्स को साथ में लें, क्योंकि देखो दो तरह के अप्रोचेज यहाँ बिल्ड किए जा सकते हैं। एक तो वो कि बिल्कुल जो ट्रेंडिंग चलता है सर कि बिल्कुल आ, इन इन टॉपिक्स को हम फोकस कर ले सो that कि हम आ, बिल्कुल बहुत अच्छे स्कोर तक पहुंच जाए। लेकिन उसमें एक रिस्क इस तरह का है कि अगर आपने बाकी टॉपिक्स को बिल्कुल ही नजरअंदाज कर दिया और मान लीजिए जिन टॉपिक्स को आप करके गए हैं उसके सवाल आपके पर्टिकुलर सेशन में नहीं आए तो आपकी स्ट्रैटेजी फ्लॉप हो जाएगी। तो मैंने कोशिश इस तरीके से करी है कि हम उन वेटेज वाले टॉपिक्स को भी लें और साथ ही साथ कुछ और टॉपिक्स को भी ले लें, सो that कि आप एक बहुत बेहतरीन स्कोर तक पहुंच जाएं। यानी कि अगर मान लीजिए कि वो टॉपिक्स जो लगातार निरंतर हर साल हर शिफ्ट में आ रहे हैं और उन टॉपिक्स में भी आप बहुत अच्छी तरीके से मास्टरी कर लीजिए और रेस्ट ऑफ the topics भी आपके एक ऐसे लेवल तक पहुंच जाए कि आपको मजा ही आ जाए। आ, अगर हम बात करें कि सर हम समझना चाहते हैं कि कितने क्वेश्चंस कहां से आ रहे हैं, तो एक मोटा मोटा हम स्केच यहाँ पे देख रहे हैं। एग्जैक्ट तो हर साल हर शिफ्ट में मल्टीपल शिफ्ट होता है तो वेरी करेगा, बहुत ऑब्वियस बात है बच्चों। आ, लेकिन करीब करीब अगर आप देखो तो कैलकुलस का जो वेटेज होता है that is around thirty two percent, thirty three percent, कभी कभी बहुत ज्यादा हो जाता है तो फोर्टी परसेंट तक भी चला जाता है बच्चों, है ना। यानी कि आठ से नौ क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अलजेब्रा करीब करीब पच्चीस परसेंट होता है, कभी कभी ये दोनों बराबर भी होते हैं ना, लेकिन मान के चलिए पच्चीस परसेंट यानी छह से सात क्वेश्चन होंगे। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में चार पांच क्वेश्चंस, कभी कभी थोड़ा कम भी होता है ना। ट्रिग्नोमेट्री की बात करें तो दो तीन क्वेश्चन, कभी दो ही क्वेश्चन रहते हैं ना, तो ये it is also possible. Vector three D and geometry तो that is करीब करीब आपका फिफ्टीन परसेंट, तीन चार क्वेश्चंस आपके हर एक सेशन में आपको वेक्टर एंड थ्री डी के मिल जाते हैं ना। करीब कभी कभी ऐसा भी हो सकता है तीन मिले, कभी चार, और कभी कभी ऐसा भी होता है कि पांच से छह भी आ जाते हैं। तो ये ओवरऑल स्ट्रक्चर है और इसी पे हमारा सारा वीडियो आधारित है कि किस तरीके से हमें इस क्रैकिंग एबिलिटी को डेवलप करना है। तो ये बिल्कुल दिमाग में बच्चों फिक्स करके चलिए कि हमें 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 समझना पड़ेगा कि ये जो एग्जामिनेशन है इसमें किस वाले पार्ट का वेटेज कितना है और किस तरीके से हमें इसको क्रैक करना चाहिए, ठीक है। तो बच्चों अब आपके सामने वो स्केड्यूल मैं ट्राई कर रहा हूं शेयर करने की जिसको हम दो महीने में करीब करीब हम कवर करने वाले हैं, है ना। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। ओके, अब बच्चों के मन में ये सब बहुत सारे सवाल आएंगे कि सर क्या ये सफिशिएंट है, क्या इतने में हो जाएगा, क्या ऐसा है, क्या वैसा है। देखो इन सब सवालों का जवाब आपको तब तक नहीं मिलेगा जब तक इस प्लान पे पूरी तरीके से वर्क नहीं कीजिएगा, और पूरा अगर विश्वास के साथ वर्क कीजिएगा तो अल्टीमेटली आप बहुत कुछ सीख के जाइएगा। ये मेरा पक्का पक्का विश्वास है, है ना। और इसी विश्वास को लेते हुए हम आगे बढ़ते हैं बच्चों, है ना। तो जैसे आप देख रहे होंगे कि ओवरऑल जो मैंने ब्रेकअप किया है इसमें आप सिक्सटी डेज देख सकते हैं ना। तो यानी कि आपके पास एक और विंडो है करीब करीब अगर आप तीस दिन और लगाते हैं ना, और हो सकता हो कि आप थोड़ा ज्यादा भी समय ले सकते हैं, तो देख सकते हैं अट्ठाईस, अड़तीस, पैंतालीस, तिरपन, सात साठ। तो सिक्सटी डेज में ओवरऑल मैंने इसको ब्रेक करने की कोशिश की है। ऑब्वियस सी बात है यार कि सब कुछ यहाँ पे कंप्लीट नहीं होने वाला है, लेकिन हाँ हम उस चीज को कंप्लीट कर ले बच्चों जिससे सवाल बिल्कुल आते हैं। और अगर आपका थोड़ा सा भी बेसिक पार्ट जो है अगर क्लियर है हल्का भी, तो आप मान के चलिए कि आप ये सारी चीजें कर सकते हैं। जैसे देखिएगा यहाँ पे जो मेरा प्लान है इसमें आप और अगर अपनी मेहनत डाल देना, कसम से बता रहा हूं बहुत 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 तगड़ा हो जाएगा, है ना। जैसे आप देखिएगा ट्वेंटी डेज हमने किसको दिया है, कैलकुलस, और कैलकुलस में भी जो टॉपिक्स आते हैं बच्चों, जैसे कि लिमिट्स हैं, इंटीग्रेशन में इंडेफिनिट डेफिनिट इंटीग्रेशन है, डेरिवेटिव्स में आप मान के चलिए मैं इसमें एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स की बात कर रहा हूं, मैक्सिमम मिनिमम मोनोटोनोसिटी, या फिर टेंजेंट नॉर्मल। टेंजेंट नॉर्मल के हालांकि ज्यादा सवाल नहीं आते हैं, तो हमारे को एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में भी कहां फोकस करना है बच्चों, मोनोटोनोसिटी और मैक्सिमम मिनिमम फोकस करना है ना। थोड़ा बहुत टेंजेंट नॉर्मल का भी पोर्शन देखना है। और हर दिन चार घंटे, अगर आपने ठान लिया, मेहनत करने की ठान ली, तो आप इसको चार घंटे से पांच घंटे तक भी ले जा सकते हैं, क्योंकि अगर आपकी फिजिक्स और केमिस्ट्री स्ट्रांग है तो आप इसमें अगर पांच घंटे का समय दे देते हैं, है ना, चार से पांच घंटे का भी समय दे देते हैं, तो मेरा मानना है काफी कुछ हो सकता है, पॉसिबली निकल के आ जाए, है ना। और ये लगातार बीस दिन आप इसको कर सकते हैं, सो that कि एक बार आपको कॉन्फिडेंस मिल जाए बीस दिन के बाद कि यार कैलकुलस का हमने मेजर पोर्शन कर लिया है। अब बात रही कि सर डिफरेंशियल इक्वेशन या एरिया अंडर कर्व, उसको हमें कैसे करना है, उसके बारे में हम थोड़ा बाद में बात कर लेंगे। लेकिन आप मान के चलिए कि हमें कैलकुलस में स्टार्ट करना है लिमिट से, है ना, और बीच के अगर पोर्शन आपके डेरिवेटिव और डिफरेंशिएबिलिटी अगर थोड़े बहुत क्लियर है तो आप सीधा एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव को कवर कीजिए, right, maximum minimum monotonicity cover कीजिए, और उसको कवर करने के बाद इनडेफिनिट इंटीग्रेशन में थोड़ा कम समय दीजिएगा और डेफिनेट इंटीग्रेशन में थोड़ा सा ज्यादा समय देते हुए आप इसको कर सकते हो। और ये जो डेज हैं आप अपने हिसाब से बांट सकते हो, बट मेक श्योर कि आप बहुत ज्यादा दिन पहले ही चैप्टर को मत दीजिए, ठीक है ना। अगर आपको लग रहा है कि सर हम इसको कैसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, तो जैसे लिमिट को आप चार से पांच दिन दे दीजिए, ठीक है, मैक्स टू मैक्स चार दिन में आप इसको कवर कीजिए, थ्योरी के साथ कवर कीजिए, ठीक है। इसके बारे में भी अभी थोड़ी सी बात होगी, है ना। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव को अगर हम देखें तो सिक्स डेज दे सकते हैं, या अगर थोड़ा लग रहा है कि सर फाइव डेज में मैं कवर कर सकता हूं तो आप फाइव डेज में इसको कवर कीजिए बच्चों, है ना। और जो बचा हुआ दिन है पांच चार नौ, उसके बाद ग्यारह दिन, ग्यारह दिन आप इनडेफिनिट प्लस डेफिनेट, उसमें भी दो तीन दिन इनडेफिनिट में दीजिए और बचा हुआ समय जो है डेफिनेट इंटीग्रेशन में दे सकते हैं, ठीक है। आ, मैं जानबूझ के कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री भी ले रहा हूं क्योंकि बहुत बार बच्चे इसको इग्नोर करते हैं, तो अगर आपने में से किसी ने इसको इग्नोर किया है, ठीक है, और आप चाहते हैं कि मैं ये बचा हुआ समय कैलकुलस को दूं तो आपके ऊपर है, लेकिन मैं कहता हूं इसलिए ये करना जरूरी है कि मान लीजिए आपके शिफ्ट में बच्चों कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के सवाल ज्यादा आ गए तो फिर आप बहुत परेशान हो जाएंगे, और कैलकुलस के सवाल अगर कम आए तो फिर वो बैलेंस आउट नहीं हो पाएगा। तो मैं एक बैलेंस्ड वे में आपको बतलाने की कोशिश कर रहा हूं। इसमें मुख्यतः तीन टॉपिक्स हैं जिससे सवाल आते हैं, सर्कल्स, पैराबोला, हाइपरबोला। कोई बोले सर स्ट्रेट लाइन से नहीं आता है, आ जाता है कभी कभार, है ना, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं कि उससे नहीं आएगा, लेकिन मोस्टली जो सेक्शंस पूछे जाते हैं उस पर बात करें, सर्कल्स, पैराबोला और हाइपरबोला। इसी तरीके से दस दिन आप दे सकते हैं, है ना, अलजेब्रा में। और इसमें जो मोस्टली जो पक्का पक्का रहता है, है ना बच्चों, कॉम्प्लेक्स नंबर्स, मैट्राइसेस और डिटर्मिनेंट। फिर भी किसी को लगता हो कि नहीं सर मेरे को तो कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं जम रहा है, तो कॉम्प्लेक्स नंबर की जगह पे आप दो टॉपिक और पकड़ लीजिए, है ना, है ना, binomial theorem and sequence and progression पकड़ सकते हैं, क्योंकि इससे सवाल आने ही आने हैं, निश्चित तौर पे आने वाले हैं। इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि नहीं आएगा सर, बिल्कुल आएगा ही आएगा। और आप ये साढ़े तीन घंटे क्या, आप हर एक को मान के चलिए चार से पांच घंटे आप करिए, है ना, चार से पांच घंटे कीजिए।
है ना। इसमें क्या क्या करना है उसके बारे में भी अभी हम बात करेंगे बच्चों। पहले तो हम इस चीज को कंप्लीट कर लेते हैं। आ, सात दिन जो है उसमें आप ट्रिग्नोमेट्री और प्रोबेबिलिटी खेल लीजिए, क्योंकि प्रोबेबिलिटी बहुत इजी और बेसिक टॉपिक होता है, और अगर आपने इसको सॉल्व करना सीख लिया तो प्रोबेबिलिटी सवाल पक्के पक्के आते हैं और बिल्कुल आसानी से हो जाएंगे। तो सारे वो टॉपिक्स जिससे सवाल आ रहे हैं सब कुछ हो जाएगा। ट्रिग्नोमेट्री करना जरूरी है क्या सर, ये दिमाग में आता है एक बार सवाल कि क्या ट्रिग्नोमेट्री करना जरूरी है? आंसर is yes, trigonometry करना इसलिए इंपॉर्टेंट है, बहुत बार डायरेक्ट सिंपल सवाल भी आते हैं, बहुत बार सिंप्लीफिकेशन स्किल्स उसके काम हो जाते हैं, बाकी जगहों पे लगते हैं, है ना। तो ट्रिग्नोमेट्री करना इज मेरे हिसाब से मैंडेटरी। एट डेज में आप कोशिश कीजिए कि वेक्टर एंड थ्री डी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, आप बोलो तो मैं इसको स्टार भी लगा दूं, है ना, ये जरूर कर लेना, है ना, ये जरूर कर लेना, ठीक है। तो वेक्टर एंड थ्री डी और तीन घंटे नहीं, आप तो हर को मान के चलिए कि पांच घंटे तक आप ले रहे हैं ना इसको, फाइव आवर्स है ना मिनिमम दे रहे हैं आप मैथ्स को, है ना। मेरा मानना है कि आप चौदह से पंद्रह घंटे पढ़िए, एकदम मन लगा के पढ़िए। आपके पास काम ही क्या है, आप सोचिए ना। आपको अपना करियर बनाना है, आपको अपनी जिंदगी में एक ऐसे मुकाम तक पहुंचना है जो आपने सोचा था कि यार करके दिखाना है। तो अगर आपको उस मुकाम तक जाना है तो आपके पास अब कोई काम नहीं, आपके पास बस एक ही काम है, पूरे मन से पूरे लगन से, है ना, पढ़ाई करने वाला, है ना। तो अभी देख सकते हैं वेक्टर थ्री डी पांच घंटे तक पढ़िए इसको। और ये जो सात दिन है इसमें हम मिसलेनियस टॉपिक्स, अब कोई बोले सर मिसलेनियस टॉपिक्स, ये अब आपके ऊपर है टोटली, है ना। ये मैंने आपके लिए ये विंडो दिया है कि अब आपके हिसाब से आपको जो लगता है कि सर मेरे को लगता है कि ये मेरे लिए इजी है, मैं इसको करके यहाँ पे अच्छा नंबर निकाल सकता हूँ, आप उसको कर लीजिए, ठीक है ना। किसी को लग रहा है कि नहीं सर यहाँ पे सर हम एरिया अंडर कर्व करना चाहते हैं या फिर हम डिफरेंशियल इक्वेशन करना चाहते हैं, आप कर लीजिए, क्योंकि ये भी वेटेज वाले टॉपिक्स हैं, राइट। इससे भी सवाल आते ही आते हैं बच्चों, है ना। और उसको भी चार से पांच घंटे कीजिए, मतलब चार से पांच मतलब साढ़े चार तो बिल्कुल टिका ही दीजिए। अगर मैं साढ़े तेरह घंटे भी पढ़ता हूं तो साढ़े चार घंटे मेरे को मैथ्स को देना is very much important. वैसे तो देखा जाए आपको मैथ्स को ज्यादा समय देना चाहिए क्योंकि it requires a lot of practice, तो आपको पांच साढ़े पांच घंटे तक भी मैथ्स पढ़ना चाहिए, ठीक है ना। और अगर पूरे मन से अगर आपने पढ़ लिया तो मेरा मानना है कि जबरदस्त स्कोर लेकर आएंगे आप। इस कार्य को करते वक्त जब हम ये पढ़ाई कर रहे हो तो हम मेक श्योर करें दो तीन चीजें, है ना, मेक श्योर करें दो तीन चीजें। पहली चीज है यार कि शॉर्ट नोट्स, यानी शॉर्ट नोट्स में देखो मैथ्स में वैसे देखा जाए तो यार शॉर्ट नोट्स में बहुत ज्यादा कमाल की चीज नहीं करने वाले, लेकिन हाँ शॉर्ट नोट्स में जैसे आप क्वेश्चंस कम से कम मार्क कर लीजिए कि आपने जो पढ़ा है उसमें कौन कौन से सवाल अच्छे हैं, है ना। फॉर्मूला बना लीजिए, फॉर्मूला बुक टाइप की या फॉर्मूला नोट्स टाइप की चीज बना लीजिए। और आपके हाथों में अगर आपके हाथों से बना हुआ फॉर्मूला बुक है जिसमें आपको पता है कि ये वाले जो फॉर्मूले हैं मुझे तकलीफ देते हैं, अगर आपने उसको फॉर्मूला बुक में बना लिया तो जब अगली बार साठ दिन के बाद जब आप इन्हीं चीजों का मैथ्स में रिवीजन कर रहे होंगे और, और हाई इंटेंसिटी प्रैक्टिस कर रहे होंगे, तो मेरा मानना है कि वहां आपको ये बहुत बेहतरीन तरीके से लाभ देने वाले हैं, है ना। तो शॉर्ट नोट्स और फॉर्मूला बुक, इन दोनों को बहुत अच्छी तरीके से पकड़ लीजिए। इसको करते वक्त ये काम कर लीजिए। शॉर्ट नोट्स में आप चाहे तो सिर्फ क्वेश्चन लिख सकते हैं, आपने जो जो चीजें प्रैक्टिस करी हैं, जैसे जो भी लेक्चर्स देखे आपने, उसके अगर मान लीजिए कि नोट्स आपको लगता है या फिर टाइम स्टैम्प लगता है कि भाई ये वाला क्वेश्चन इस टाइम पे बहुत सही है, लग रहा है कि सर नोट्स मैं बहुत ज्यादा नहीं बना पाऊंगा, कोई बात नहीं, आप अगर लेक्चर देख रहे हैं तो लेक्चर में टाइम स्टैम्प लिख लीजिए कि भाई ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन इस इस टाइम स्टैम्प पे, फिर आप उसको रिविजिट कर सकते हैं जब भी आप उसको रिवाइज कर रहे हो, सो that कि उस पर्टिकुलर टॉपिक में आपकी जो पकड़ है वो बहुत तगड़ी हो जाए। इस चैनल की अगर हम बात करें, इस चैनल पे दो ऐसे सीरीज हैं जो आपको बहुत हेल्प कर सकते हैं। एक तो है बच्चों संकल्प पीवाईक्यू सीरीज, जो आपको प्लेलिस्ट ढूंढने पे मिल जाएगा। इसमें मैंने, आप मान लीजिए कि सिर्फ पीवाईक्यू सीरीज के प्रॉब्लम्स हैं, आप पर्टिकुलर वीडियोस उठाइए, उसके क्वेश्चंस, अच्छा उसके पीडीएफ कहाँ मिलेंगे। जैसे अगर कभी किसी को लग रहा है कि सर मैं डायरेक्ट वीडियो नहीं देखना चाहता, तो आप पहले पीडीएफ कीजिए, है ना, और फिर आप उसके हिसाब से उसके सॉल्यूशंस को देख सकते हैं। तो पीडीएफ कीजिए, पीडीएफ कहाँ मिलेगा? मेरे टेलीग्राम चैनल पे, बिल्कुल ऑर्गेनाइज्ड वे में टेलीग्राम चैनल पे आपको इसके पीडीएफ मिल जाएंगे, है ना। T dot M E slash Amarnath Anand sir, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आप टेलीग्राम ज्वाइन ही कर लीजिए इसमें। साथ ही साथ अगर आपको लग रहा है कि सर मैं तो बहुत मेहनत करने वाला हूं, तो आप अपने अपने हर दिन का जो दिनचर्या है, जो रूटीन है, उसको इसके साथ एक एसोसिएटेड डिस्कशन ग्रुप है जो आपको इसी पे मिल जाएगा, है ना, उसके लिंक इसी चैनल पे मिल जाएगी। जैसे ही आप इसके थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन को ट्राई कीजिएगा, है ना, एक्सप्लोर करने के लिए, तो आपको लिख जाएगा एसोसिएटेड डिस्कशन ग्रुप अन्ना सेना के नाम से, है ना, इसको ज्वाइन कर लीजिए। और एक है शंखनाद सीरीज। तो अगर आपको लग रहा है कि नहीं सर मेरे को तो थोड़ा सा प्रॉब्लम इस बात में भी आ रहा है कि आ, मैं कहाँ से पढ़ूं, है ना, आ, थोड़ी थ्योरी भी रिवाइज करनी है या थ्योरी थ्योरीज में थोड़ी दिक्कत है या मेरी थ्योरी कंप्लीट है या नहीं, अगर ये जानना है तो आप शंखनाद सीरीज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। हालांकि मैं अपने ऐप पे, अन्ना एकेडमी ऐप है मेरा, और वहां पे आपके पास पेड रिसोर्सेज हैं, तो अगर आपको लगता है कि वो लेने हैं तो आप ले सकते हैं और उसमें से जो टॉपिक्स हैं आप वो कर सकते हैं। समझ में आएगा? तो ये ऐप पे मिल जाएगा, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो संकल्प पीवाईक्यू सीरीज और Shankhnaad series, they are very important. अगर आप इसको करते हैं, शंखनाद सीरीज में थोड़ी थ्योरी मिलेगी और साथ ही साथ प्रॉब्लम प्रैक्टिस भी मिलेगा। और अगर आपको लगता है नहीं थ्योरी वगैरह मैंने लेक्चर्स आपके पास हैं, आप अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है, तो आप इसको यूज कर सकते हैं और बेस्ट तरीके से अपने प्रिपरेशन को आगे लेकर जा सकते हैं बच्चों। ओके, नेक्स्ट बात पे आते हैं। हालांकि इस बात को मैंने अभी इंक्लूड कर लिया है, daily question solving and time bound practice. देखो, हमें एक्चुअली तो क्लॉक के साथ काम करने में अपने आप को बहुत कंफर्टेबल करना पड़ेगा। इनिशियली हम में से कोई भी क्लॉक के साथ काम करने में कंफर्टेबल नहीं होता। हम में से एक भी स्टूडेंट, हम अगर मैं अपनी भी बात करूं, अपनी भी प्रिपरेशन जर्नी की बात करूं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं था कि यार पहले दिन अगर मैं क्लॉक लगा के, वॉच लगाकर अगर मैं टाइम लिमिट में करने की प्रॉब्लम को ट्राई करता हूं तो बहुत आसानी से हो जाता है। नहीं, ये अपने आप एक ग्रेजुअल प्रोसेस है, धीरे धीरे चीजें इसमें बनने वाली है, ठीक है। लेकिन बने इसके लिए जरूरी है कि आप आज से वो शुरुआत कर दें। हो सकता हो कि आज मैंने मान लीजिए मैंने अपने असाइनमेंट का आकलन किया कि मुझे तीन घंटे में असाइनमेंट कंप्लीट करना है, पांच घंटे लग गया, not to worry, लेकिन एक बार स्टार्ट तो कीजिए इसके साथ। हो सकता हो अगली बार आपका माइंड थोड़ा सा आपको और पुश करे कि यार दस मिनट कम हो गया, पंद्रह मिनट और कम हो गया। इस तरीके से धीरे धीरे ये ग्रेजुअली होने वाला है और एग्जामिनेशन टाइम तक अगर ये हो जाए तो इससे ज्यादा कोई मतलब मजे की बात नहीं है। और अगर मान लीजिए कि एग्जामिनेशन टाइम तक अगर आपने इसको बिल्कुल ट्राई नहीं किया और लास्ट में अगर टाइम मैनेजमेंट बिगड़ गया तो हम किसी को दोष नहीं दे सकते। कहीं ना कहीं ये हमारी जर्नी में, हमारे दृढ़ संकल्प में ही कुछ कमी है जिसकी वजह से ये हमारा प्रिपरेशन जो है उतना अच्छा नहीं हो पाया है ना। तो उस आ, आ, इरादे को और पक्का करते हुए कोशिश कीजिए कि हम डेली क्वेश्चन और टाइम बाउंड प्रैक्टिस करें। और जैसा मैंने बताया कि भाई हमें कितनी देर पढ़ना है उसके बारे में मैंने यहाँ पे आपको बतला दिया है। बीस लगातार दिन ये टॉपिक्स, आठ लगातार दिन ये टॉपिक, इस तरीके से आपको चलते जाना है बच्चों, है ना। हमारी कोशिश होगी कि जब हम इन क्वेश्चंस को कर रहे हों तो हम इजी लेवल के क्वेश्चंस को थोड़ा पहले लें, सो that कि कॉन्फिडेंस या उसमें थोड़ा हम इन्वॉल्व हो जाएं, और फिर लेटर ऑन फिर थोड़ा हम मॉडरेट और फिर टफर साइड ऑफ प्रॉब्लम्स को जरूर करें। हालांकि टफर साइड ऑफ प्रॉब्लम्स अगर देखेंगे तो अभी JEE main ने थोड़े कम किए हैं, पहले इसका जो अनुपात था, प्रोपोर्शन था, वो ज्यादा था, अभी थोड़ा आ, कम हुआ है, लेकिन फिर भी हम कोशिश करें कि इजी साइड के प्रॉब्लम और मॉडरेट साइड के प्रॉब्लम पे तो मास्टरी कर ही लें। और मैंने दो आपको बिल्कुल फ्री रिसोर्सेज संकल्प पीवाईक्यू सीरीज और संघनाथ सीरीज के बारे में बतला दिया जो कि इस चैनल पे उपलब्ध है। ये आपको पीवाईक्यू की मास्टरी करने में बेस्ट अप्रोच, शॉर्टकट क्या है, किस तरीके से प्रॉब्लम में हम किसी चीज को देखते हैं, वो सारी चीजों का बहुत अच्छा फेयर आइडिया देती है और किस तरीके से क्विक टाइम में हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं वो भी आपको समझ में आएगा। तो जरूर इन सीरीज को फॉलो कर लीजिए और आप अपने मुकाम तक पहुंचिए। तो I hope कि स्टार्टिंग के सिक्सटी डेज आपने कवर कर लिए हैं, सिक्सटी डेज में जो भी काम किया वो कवर किया। फिर अगले बीस दिन में आप ये काम कर रहे होंगे, ठीक है। और अगले बीस दिन के बाद, है ना, ये करीब करीब हम ट्वेंटी डेज तक मान के चल सकते हैं कि ये काम आप करिए। सिक्सटी डेज के बाद ट्वेंटी डेज ये, है ना, सिक्सटी डेज तक पढ़ाई की, हमने प्रॉब्लम सॉल्व किया, हमने नोट्स बनाए और उसके बाद हमने time bound practice twenty days कर लिए। अब उसके बाद जो अगले दस दिन है बच्चों, है ना, हम नाइंटी डिग्री डे का हम यहां लेकर चल रहे हैं, तो हम लोग को अब मॉक टेस्ट पे काम करना पड़ेगा। मॉक टेस्ट पे बिना काम किए आप कोई भी प्रिपरेशन को फुलफिल या पूरा नहीं मान सकते हैं। और इसके लिए आप ये स्ट्रेटजी जो कि इस चैनल पे है इसको जरूर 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 रेफर कर सकते हैं। और इन दस दिनों में हमारी कोशिश होगी कि खूब सारे पेपर करें, प्रीवियस ईयर पेपर्स भी लगाएं, सो that कि हमें पता चल पाए कि हम किस तरीके से काम कर पा रहे हैं। इसमें एक चीज और अच्छी बात है, आपको पता है कि आपने कौन कौन से टॉपिक्स किए हैं, तो आपने जिन जिन टॉपिक्स को किया है मेरे भाई, आपको पहले उन्हीं के क्वेश्चंस ट्राई करने हैं। और उसमें भी इस बात का ध्यान रखना है कि जो आपका ग्रीन जोन है, जो आपको पता है कि यार इससे सवाल आएगा तो नब्बे परसेंट प्रोबेबिलिटी कि मैं कर लूंगा, उन सवालों को आप पहले लीजिएगा मॉक टेस्ट में, सो that कि आप मॉक टेस्ट में एक बेटर स्कोर और एक बेटर कॉन्फिडेंस की तरफ जाएं। और ये जो परेशानी है कि सर मैथ्स हमारे को परेशान कर रहा है, कुछ ऐसा हो जाए कि हम लास्ट के तीन महीने में भी जग कर, है ना, हमारे सुपर पावर्स को आ, ठीक करके हम आ, बहुत अच्छा स्कोर कर पाए, तो इसके लिए स्ट्रैटेजी आपके लिए बहुत एनफ होगी। आ, साथ ही साथ हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि अभी आपका क्या स्कोर चल रहा है मैथ्स के टेस्ट में, what is your आगे आने वाले समय की स्ट्रैटेजी, कैसा लगा ये वीडियो, आप इसमें और क्या एड ऑन चाहते हैं उसके बारे में भी आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं इन the comment section. तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सब लोग अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।